तो जूनियर्स कैसे हो आप लोग अच्छा मैं अपना इंट्रोडिक्शन देना फूल गया है तो हाई गाईज आदर शेर्ट तो आप लोगों के लिए आज की इस वीडियो में बेसिकली दो अच्छी बात में बताऊंगा और एक बुरी बाते बताऊंगा किसके लिए जो भी बच्चे भी जेई मेंस की इग्जामिनेशन देने वाले हैं या फिर जो भी बच्चे अभी जेई एडवांस की इग्जामिनेशन जेई मेंस को क्वालिफाई करके जेई एडवांस की इग्जामिनेशन को देंगे ये वाली न्यूस जो है वो ओफिशियल वेबसाइट जेई एडवांस की ओफिशियल वेबसाइट पे इस न्यूस को डिक्लियर किया गया बट लोगो का आजकल क्या है कि वो ऊपर-ऊपर की ख़बरें तो पूरे YouTube पे आप लोगों को मिल जाएगे लेकिन अंदर की ख़बर जब उसे पढ़के जब वो 25-30 पेज की पेज को पढ़के उसके बाद को नहीं ख़बर को बताना हो वो आप लोगों को बहुत कम जखा मिलता है हो सकता है कि अभी अब मार्केट में और तीन-चार वीडियो इससे रिलेटेड आप लोगों को दिखें अब को इटेंशन की बात नहीं है अच्छा इन सारे चीज़ों को दिल पे मतलेगा मैं ऐसे मजाक में बता रहा हूं ठीक है तो अभी मैं आप लोगों को स्क्रीन पे लेके च सबसे पहले अच्छी बात से स्टार्ट करते हैं अच्छी बात यह है कि पहले 2019 में जितने बच्चे जई मेंस देते थे सपोस्थ 10 लाख बच्चों ने जई मेंस का एक्जाम दिया तो उन 10 लाख बच्चों में से सिर्फ और सिर्फ 2,45,000 बच्चे इलिजिबल होते थे पचास हजार कर दिया गया है मतलब पांच हजार जादा बच्चे जई एडवांस की इग्जामेंशन दे पाएंगे 2020 में जो भी बच्चे जई मेंस दे रहे हैं उनके लिए दूसरी अच्छी बात क्या है वो ये कि नंबर ऑफ गल्स सीट हैस इंक्रीज मतलब ये कि जो पि पॉइंट तो नहीं होगी बिल्कुल भी नहीं होगी आपकी जितनी भी नंबर ऑफ सीट थी वो तो रहेंगी रहेंगी लेकिन गर्ल्स के लिए नंबर ऑफ सीट थी परसेंट इंक्रीज कर दिए आप यहां पर देख सकते हो यह मैंने दो जग 19 की स्क्रीन स्कॉर्ट आप को दिखा रहा हूं और नीचे मैंने कटफ बगर आप लोग आके देख लेना बहुत बड़ी सारी चीजे बताई गई है और अब एक चोटी सी बुरी बात क्या है वो मैं बताता हूं आप लोग यह पर 2019 की जो मैं डेटा दिखा रहा हूं उसमें देखो कि जो जनरल कैटेग सकते हैं और उसे डिक्रीज करके 2020 में नंबर को कर दिया गया है एक लाख 1250 मतलब की तक्रीबन 13,000 कम बच्चे 13,000 कम बच्चे अब जनरल कैटेगरी के जो थे वह जए जए एडवांस की अच्छी बात क्या है अच्छी बात है जनरल EWS के लिए क्योंकि पहले जो नंबर अ 2800 इस बार इंक्रीज हो के 25 हो गए OBC NCL में पहले थे 66,000 अब हो गई है 67,500 SC में थी हमारी 36,750 अब हो गई है 37,500 और ST में थी हमारी 18,375 अब हो गई है वो नंबर 18,750 इनके लिए नंबर आफ सीट बढ़ गई है अब कुछ बच्चे बोलते हैं कि भाईया यह सारी चीन तो कि मुझे नोट्स आहिए जही एडवांस के लिए तो उसके लिए आप लोग मेरी यह ऑफिशियल विपसाइट जो जही आदर्स बढ़नवाल है इस पर आप लोग नीची होगे फिजिक्स, केमिस्टी, मैथमेटिक्स तीनो की आप लोग को यहां पे नोट्स मिल जाएंगी और अगर आप कुछ important news अगर देखना चाहते हो सपोज कि कोई भी examination related queries news जो है तो वो यहां पे ब्लॉग section पर आप लोग को मिल जाए जैसे कि अभी मैंने जाला है कि जही एडवांस की जो यह number of seats वो टेंज हुई है, cut-up को अगरा बताई है, मैंने फिर पोस्पॉंड दोग examination वो भी बताई है, तो यहां से जाके आप लोगों को सारी चीजे मिल जाएगी, ठीक है, और जो अभी आप मेरी channel को देख रहा है, official channel इस पे मैंने आप लोगों के लिए college reviews बनाया था, अभी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, playlist में अगर आप जाओगी, तो playlist में आप फिलाल देख सकते हो, 25 इस college की college रिवी मैंने बनाई, फिलाल के लिए लेता हूँ, अलविदा, channel को कड़ीजेगा, subscribe, मिलेंगे अगले साथ और education वीडियो के लिए तब तक के लिए, बाई-बाई